नमस्कार, Rajyasabha TV के विशेष कार्यक्रम में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ अमृता चौरसिया। किसी भी राष्ट्र का युवा समाज को नई दिशा देकर उसे तरक्की की राह पर अग्रसर करने की शक्ति रखता है। जरूरत है तो केवल उसे समय पर सही दिशा देने की, जिससे उसकी क्षमता और ताकत का समाज और देश के हित में सही इस्तेमाल किया जा सके। इसी मकसद से दुनिया भर में Youth Parliament यानी कि युवा संसद का आयोजन किया जाता है, ताकि भावी पीढ़ी के विचारों को समझा और जाना जा सके, उन्हें आम जनता के मुद्दों से जुड़ने के लिए प्रोत्साहित किया जा सके। साथ ही नीति निर्माता युवाओं के विचारों से परिचित हों ताकि आगे इनका इस्तेमाल किया जा सके। तो आज विशेष में हम बात करेंगे विश्व युवा संसद के बारे में, साथ ही जानेंगे दुनिया भर में युवा संसद किस तरह से काम करती है, साथ ही नजर डालेंगे भारत में राष्ट्रीय युवा संसद की शुरुआत और इसके सफर पर। तो आइए शुरू करते हैं आज का ये विशेष कार्यक्रम। राष्ट्र निर्माण और नीति निर्धारण में युवाओं की भूमिका सुनिश्चित करने के उद्देश्य से दुनिया के कई देशों में युवा संसद आयोजित की जाती है। इसके अलावा दुनिया भर के युवाओं को मंच पर एक साथ लाने के लिए कई वैश्विक मंच भी काम कर रहे हैं। इनका मकसद युवाओं को विधायी प्रक्रिया के बारे में जागरूक करना है।
युवा शक्ति और युवा कंधे किसी भी समाज की अमूल्य धरोहर और बहुमूल्य संपदा होती है। इस बात को युवाओं ने हर युग और अतीत में साबित भी किया है। युवाओं में असंभव के पार देखने की अद्भुत क्षमता होती है। उनके अंदर के जोश और असंभव को संभव बनाने की ऊर्जा के कारण ही हर समाज हमेशा युवा शक्ति से विशेष उम्मीद लगाए रहता है। देश की युवा शक्ति ही समाज और देश को नई दिशा देने का सबसे बड़ा औजार है। वो अगर चाहे तो देश की सारी रूपरेखा बदल सकती है। अपने हौसले और जज्बे से समाज में फैली बुराइयों को जड़ से उखाड़ फेंक सकती है। लेकिन किसी भी राष्ट्र की युवा शक्ति समाज को तभी सही दिशा में ले जा सकती है जब वो स्वयं सही दिशा में अग्रसर हो। राष्ट्र निर्माण और नीति निर्धारण में युवाओं की भूमिका सुनिश्चित करने के उद्देश्य से दुनिया के कई देशों में युवा संसद आयोजित की जाती है। इसके अलावा दुनिया भर के युवाओं को मंच पर एक साथ लाने के लिए कई वैश्विक मंच भी काम कर रहे हैं।
ऐसा ही एक मंच है विश्व युवा संसद, जो दुनिया के कई देशों के युवाओं को साथ लाने का काम करता है। ये मंच न्यूयॉर्क में संयुक्त राष्ट्र मुख्यालय में 1981 में आयोजित सम्मेलन में फर्नांडो रियोलो की ओर से दिए गए विचार के नतीजे में उभरा। 90 के दशक में कई राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय बैठकें हुईं, लेकिन 2008 में विश्व युवा संसद को दुनिया भर में बढ़ावा मिला। 2009 में रोम में एक अंतर्राष्ट्रीय बैठक आयोजित की गई, जिसमें 17 देशों के 400 युवाओं ने हिस्सा लिया। उस बरस गोलमेज चर्चाएं हुईं और परिवार, कार्य, शिक्षा, अर्थव्यवस्था और पर्यावरण जैसे विषयों पर पत्र प्रस्तुत किए गए। इसके बाद सन 2010 में न्यूयॉर्क, सन 2014 में बर्लिन, सन 2017 में चीन और सन 2019 में स्पेन में विश्व युवा संसद आयोजित की गई। अगस्त सन 2020 से अगस्त सन 2022 तक विश्व युवा संसद giving us a voice, reaching the heights of a new freedom of expression यानी अभिव्यक्ति की नई स्वतंत्रता की ऊंचाइयों तक पहुंच पर काम कर रही है। अगला अंतर्राष्ट्रीय पूर्ण सत्र सन 2022 में इक्वाडोर में होगा। राष्ट्रमंडल युवा संसद भी ऐसा ही एक मंच है जिसका आयोजन कॉमनवेल्थ पार्लियामेंट्री एसोसिएशन हर बरस करता है। इसमें राष्ट्रमंडल देशों के 18 से 29 बरस के युवा लोकतंत्र और शासन के मुद्दों पर चर्चा करते हैं। संगठन के सभी सदस्य देश इसमें 2 प्रतिनिधि भेजते हैं। 10वें कॉमनवेल्थ Youth Parliament का आयोजन सन 2019 में भारत में हुआ था। इसमें 24 देशों के 47 प्रतिभागियों ने हिस्सा लिया। राष्ट्रमंडल युवा संसद का मकसद युवाओं को विधायी प्रक्रिया के बारे में जागरूक करना रहा है। ये युवाओं को एक प्रजातांत्रिक संस्थान और सुशासन के रूप में विधायिका की भूमिका और उद्देश्य के बारे में जानकारी देने का अवसर होता है। इससे युवाओं को संसदीय लोकतंत्र के पहलुओं का अनुभव करने और विधायी प्रक्रिया की बारीकियों को समझने का मौका मिलता है। European Youth Parliament यूरोपीय युवाओं में सांस्कृतिक और नागरिक समझ विकसित करने का काम करता है। इसकी शुरुआत फ्रांस में 1987 में हुई थी। ये मंच हर बरस 9 दिन के 3 अंतर्राष्ट्रीय सत्रों का आयोजन करता है। इन अंतर्राष्ट्रीय युवा सांसद के अलावा अमेरिका में YMCA Youth Parliament, Malaysia में Youth Parliament of Malaysia और New Zealand Youth Parliament भी राष्ट्रीय स्तर पर युवाओं को मंच मुहैया कराते रहे हैं। इनके अलावा अलग अलग देशों में भी युवा संसद का आयोजन किया जाता है। Bureau report, Rajya Sabha TV.
भारत में भी लंबे समय से युवा संसद का आयोजन किया जाता रहा है। इसके जरिए युवाओं और छात्रों को देश दुनिया के सामने अपने विचार रखने का मंच मिलता है। देश में लोकतंत्र की जड़ों को मजबूत करने के लिए दिल्ली के संसद भवन परिसर में राष्ट्रीय युवा संसद महोत्सव का आयोजन किया गया। 2 दिनों तक चलने वाले इस आयोजन में देश भर के 18 से 25 साल के चुनिंदा युवा प्रतिनिधियों ने हिस्सा लिया। इनका चयन 2 स्तरीय भाषण प्रक्रिया के जरिए किया गया। राष्ट्रीय युवा संसद महोत्सव के समापन सत्र को प्रधानमंत्री ने संबोधित किया। उन्होंने कहा कि देश के लोकतंत्र को बचाने के लिए युवाओं का राजनीति में आना जरूरी है।
संसद भवन के केंद्रीय कक्ष में राष्ट्रीय युवा संसद महोत्सव में देश भर से आए युवाओं से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए रूबरू हुए तो उन्होंने राष्ट्रीय युवा संसद का महत्व और मकसद समझाया। प्रधानमंत्री ने कहा कि इस कार्यक्रम का उद्देश्य युवा पीढ़ी को देश का नेतृत्व करने के लिए आगे लाना है।
लगातार हमारे युवा विभाग के द्वारा मॉक संसद के कार्यक्रम चलाए जा रहे हैं। देश के विषयों पर युवा मित्र मिलकर के चार चर्चा करें, देश के युवाओं को भारत के सेंट्रल हॉल तक लाया जाए। इसके पीछे मकसद भी यही है कि देश की नई युवा पीढ़ी को हम तैयार करें ताकि वो हमारे साथ आने वाले दिनों में देश का नेतृत्व करने के लिए आगे आए, आगे बढ़े।
प्रधानमंत्री ने कहा कि युवाओं को आगे आकर भारत का भाग्य विधाता बनना चाहिए। उन्होंने कहा कि राजनीति देश में सार्थक बदलाव लाने का एक माध्यम है और हर क्षेत्र की तरह राजनीति को भी युवाओं की बहुत जरूरत है। प्रधानमंत्री ने कहा कि ईमानदारी और प्रदर्शन आज देश की राजनीति की पहली अनिवार्य शर्त होती जा रही है। उन्होंने कहा कि आज राजनीति में ईमानदार लोगों को मौका मिल रहा है।
हर क्षेत्र की तरह पॉलिटिक्स को भी युवाओं की बहुत ज्यादा जरूरत है। नई सोच, नई ऊर्जा, नए सपने, नया उमंग, देश की राजनीति को इसकी बहुत जरूरत है। लोग कहते थे कि सब कुछ बदल सकता है लेकिन सियासत नहीं बदल सकती। लेकिन आज आप देखिए, आज देश की जनता, देश के नागरिक इतने जागरूक हुए हैं कि राजनीति में वो ईमानदार लोगों के साथ खड़े होते हैं, ईमानदार लोगों को मौका देते हैं।
ऑनेस्टी और परफॉर्मेंस आज की राजनीति की पहली अनिवार्य शर्त होती जा रही है और देश में जो जागरूकता आई है ना, उसने ये दबाव पैदा किया है।
प्रधानमंत्री ने कहा कि आज भी कुछ बदलाव बाकी हैं और ये बदलाव देश के युवाओं को ही करने हैं। राजनीतिक वंशवाद देश के सामने ऐसी ही चुनौती है जिसे जड़ से उखाड़ना होगा।
कुछ बदलाव अभी भी बाकी है और ये बदलाव देश के युवाओं को, आपको ही करने हैं। लोकतंत्र का एक सबसे बड़ा दुश्मन पनप रहा है और वो है राजनीतिक वंशवाद। राजनीतिक वंशवाद देश के सामने ऐसी ही चुनौती है जिसे जड़ से उखाड़ना है। अभी भी ऐसे लोग हैं जिनका विचार, जिनका आचार, जिनका लक्ष्य सब कुछ अपने परिवार की राजनीति और राजनीति में अपने परिवार को बचाने का ही है। साथियों, ये राजनीतिक वंशवाद लोकतंत्र में एक नए रूप के तानाशाही के साथ ही देश पर अक्षमता का बोझ भी बढ़ा देता है। इस स्थिति को बदलने का जिम्मा देश की जागरूकता पर है, देश की युवा पीढ़ी पे है और राष्ट्रयाम जागृयाम व्यायाम इसी मंत्र को लेकर के जीना है।
प्रधानमंत्री ने कहा कि जब तक देश के सामान्य युवा राजनीति में नहीं आएंगे तब तक वंशवाद इसी तरह लोकतंत्र को कमजोर करता रहेगा। उन्होंने कहा कि देश के लोकतंत्र को बचाने के लिए युवाओं को राजनीति में आने की जरूरत है।
आप राजनीति में ज्यादा से ज्यादा संख्या में आए, बढ़ चढ़ करके हिस्सा लें, लेना पाना बनने के इरादे से नहीं, कुछ कर गुजरने के इरादे से आइए। आप अपनी सोच, अपने विजन को लेकर आगे बढ़े, एक साथ मिलकर के काम करें, जुट करके काम करें, डट करके काम करें। याद रखिएगा, जब तक देश का सामान्य युवा राजनीति में नहीं आएगा, वंशवाद का ये जहर इसी तरह हमारे लोकतंत्र को कमजोर करता रहेगा।
इस देश के लोकतंत्र को बचाने के लिए आपका राजनीति में आना जरूरी है।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने स्वामी विवेकानंद का जिक्र करते हुए कहा कि निडर, बेबाक, साफ दिल वाले, साहसी और आकांक्षी युवा ही वो नींव हैं जिस पर राष्ट्र के भविष्य का निर्माण होता है। प्रधानमंत्री ने कहा कि देश को आगे बढ़ाने का मौका गंवाना नहीं है। उन्होंने कहा कि युवाओं को आत्मनिर्भर भारत बनाने के लिए आगे आना चाहिए। देश की अगली 25-30 साल की यात्रा अहम बताते हुए प्रधानमंत्री ने कहा कि युवा पीढ़ी को इस सदी को भारत की सदी बनाना है और इसके लिए मिलकर काम करना होगा। Bureau report, Rajya Sabha TV.
राष्ट्रीय युवा संसद महोत्सव का आयोजन केंद्रीय युवा और खेल मंत्रालय करता है। इस आयोजन में देश के 19 राज्यों से 87 युवा प्रतिनिधि शामिल हुए। कार्यक्रम को Loksabha अध्यक्ष ओम बिरला, केंद्रीय शिक्षा मंत्री रमेश पोखरियाल निशंक और केंद्रीय युवा मामले और खेल मंत्री किरेन रिजिजू ने भी संबोधित किया। सभी ने लोकतंत्र में युवाओं की भागीदारी बढ़ाने पर जोर दिया।
नमस्कार, मेरा नाम अमी शर्मा है, मैं राजस्थान से हूँ।
मैं सूरज शर्मा, छत्तीसगढ़ से।
Hello everyone, I am Abhinav Mangar from the state of Sikkim.
मेरा नाम गोस्वामी पृथ्वी है, फ्रॉम गुजरात से।
I am Lakshmi Srilekha from Andhra Pradesh, East Godavari district, Kakinada.
देश के अलग अलग इलाकों से आए ये युवा अपने दिलों में भारतीय लोकतंत्र और उसके मुद्दों पर विचार करते हुए अपने अपने जिलों से दिल्ली तक पहुंचे। संसद के केंद्रीय कक्ष में Loksabha अध्यक्ष ओम बिरला, खेल मंत्री किरेन रिजिजू की मौजूदगी में ये प्रतिभागी राष्ट्रीय युवा संसद महोत्सव के राष्ट्रीय चरण में शामिल हुए। समापन सत्र को संबोधित करते हुए Loksabha अध्यक्ष ओम बिरला ने युवाओं से लोकतंत्र की मजबूती और आत्मनिर्भर भारत के निर्माण में भागीदार बनने की अपील की।
हमारा संकल्प होना चाहिए कि हम देश के पुनरुत्थान एवं संविधान और संसद को सशक्त करने के लिए युवा ऊर्जा और युवा शक्ति का अधिकतम उपयोग करें। हमारे लोकतंत्र का भविष्य उज्जवल है, क्योंकि हमारी युवा शक्ति अपने देश, अपने लोकतंत्र और अपनी व्यवस्था में सक्रिय भागीदारी है। देश में सकारात्मक बदलाव, नवाचारों के साथ युवा आगे बढ़ रहे हैं और ये हमारे लोकतांत्रिक भविष्य के लिए उत्साहजनक संदेश है। नए भारत की परिकल्पना, नए भारत के निर्माण के सपने जो हमने देखे हैं वह तभी पूरे हो सकते हैं जब हम लोकतंत्र में सक्रिय भागीदारी और सहभागिता निभाएं।
केंद्रीय शिक्षा मंत्री रमेश पोखरियाल निशंक ने कहा कि युवाओं को अपने संवैधानिक अधिकारों और जिम्मेदारियों के प्रति जागरूक होना लोकतांत्रिक व्यवस्था में एक अहम भूमिका निभाता है। उन्होंने कहा कि युवाओं के सशक्तिकरण से राष्ट्र भी सशक्त होता है।
युवाओं को अपने संवैधानिक अधिकारों की जिम्मेदारियों के प्रति जागरूक होना प्रजातांत्रिक व्यवस्था में एक अहम भूमिका निभाता है।
युवाओं का सशक्तिकरण केवल युवाओं का ही नहीं अपितु राष्ट्र का भी सशक्तिकरण है और राष्ट्रीय सशक्तिकरण की इस मुहिम को हमारे देश के यशस्वी प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी ने बढ़ाते हुए 2017 में अपील की थी कि युवा संसद के प्रारूप के तहत विभिन्न स्तर पर कार्यक्रम आयोजित किए जाएं ताकि संसदीय प्रणाली के प्रत्येक प्रति देश के युवा में लगाव पैदा हो, उनमें देश की व्यवस्था के प्रति जिम्मेदारी का भाव पैदा हो और व्यक्ति से समाज और समाज से राष्ट्र के निर्माण के सशक्तिकरण का अभियान तेजी से आगे बढ़ सके।
राष्ट्रीय युवा संसद महोत्सव के इस आयोजन में देश के 19 राज्यों से 87 युवा प्रतिनिधि शामिल हुए हैं। समापन समारोह में केंद्रीय खेल और युवा मामलों के मंत्री किरेन रिजिजू ने आयोजन के बारे में पूरी जानकारी दी।
राष्ट्रीय युवा संसद महोत्सव के इस संस्करण में देश भर के 2,34,000 युवाओं ने पूर्ण उत्साह से भागीदारी की। पहली बार राष्ट्रीय युवा महोत्सव के 24वें संस्करण का आयोजन टेक्नोलॉजी के प्रयोग करते हुए हाइब्रिड मोड में किया गया है तथा इसमें रिकॉर्ड भागीदारी हुई है। मुझे ये बताते हुए हार्दिक प्रसन्नता है कि इस महोत्सव में ऑनलाइन ऑफलाइन दोनों मिलाकर के 7 लाख युवाओं ने 24 विभिन्न प्रतियोगिताओं में भाग लिया। राष्ट्रीय युवा महोत्सव में इस बार चित्रकला, संगीत, नृत्य, प्रादेशिक पोशाक, दृश्य एवं अभिव्यक्ति कला, सूर्य नमस्कार, हाई एल्टीट्यूड विंटर ट्रैक, पर्वतारोहण, fit India cyclothon, fit India Prabhat Pheri और विंटर अल्पाइन स्किल क्लाइंबिंग जैसे प्रतिस्पर्धाएं कराई गई। इसमें से कुछ प्रतियोगिताएं पारंपरिक रूप से कराई जाती थी, वहीं कई साहसिक गतिविधियों को इस वर्ष के राष्ट्रीय युवा महोत्सव से जोड़ा गया है।
किरेन रिजिजू ने कहा कि भारत के पास बड़ी तादाद युवाओं की है और युवा संसद का उद्देश्य एक भारत श्रेष्ठ भारत को स्थापित करना है, ताकि लोकतांत्रिक समाज में युवाओं की भागीदारी बढ़ाई जा सके।
We are very fortunate that India has a large youth force, and this huge force are going to create the Atmanirbhar Bharat. This committed force is the custodian of the spirit of Ek Bharat Shresth Bharat call given by Honorable Prime Minister Narendra Modi ji. I express my deepest gratitude to Honorable Prime Minister for inspiring the youth of India and for giving this huge opportunity to the youth of India and for this momentous occasion to gather here in the historic Central Hall of the Parliament of India.
संसद के केंद्रीय कक्ष में आने से पहले देश के सभी जिलों में दो दो युवाओं को चुना गया।
बाद में उनमें से राज्य स्तर पर 3-3 युवाओं को उनके भाषण के आधार पर चुना गया। सभी राज्यों से प्रथम आए युवाओं के बीच फिर प्रतियोगिता हुई। इन युवाओं ने वोकल फॉर लोकल, आपूर्ति श्रृंखला में भारत की भूमिका, डिजिटल युग में डेटा की उपयोगिता और न्यूनतम सार्वभौमिक आय पर भाषण में भाग लिया। Bureau report, Rajya Sabha TV.
और अब एक नजर भारत में युवा संसद के इतिहास पर, कैसे इसकी शुरुआत हुई और किस तरह से ये सफर आगे बढ़ा जो अब राष्ट्रीय युवा संसद महोत्सव तक पहुंच चुका है। छात्रों को संसदीय प्रक्रिया समझाने से शुरू हुआ ये सफर अब देश की प्रगति के लिए युवाओं के विचार को जानने तक पहुंच चुका है।
I'll be giving you a gist about the Parliament, the houses of the Parliament, that is the Loksabha and the Rajyasabha, their functions and a little something about the presiding officers in the Parliament.
Bharat में युवा संसद का विचार सबसे पहले 1962 में मुंबई में हुए चौथे अखिल भारतीय सचेतक सम्मेलन के दौरान आया। लक्ष्य था संस्थाओं और पंचायतों के जरिए ग्रामीण क्षेत्रों में मॉक पार्लियामेंट के आयोजन को प्रोत्साहन देना। 1965 में संसदीय कार्य मंत्रालय ने दिल्ली के हाई स्कूलों में युवा संसद की प्रतियोगिता की योजना तैयार की और इस तरह पहली युवा संसद 1966-67 में आयोजित हुई। दिल्ली और इसके आसपास के केंद्रीय विद्यालयों को 1967 में दिल्ली के विद्यालयों के लिए जारी योजना में शामिल किया गया था। इसके परिणाम स्वरूप राष्ट्रीय स्तर पर केंद्रीय विद्यालयों के लिए युवा संसद की एक अलग योजना 1988 में शुरू की गई थी। इसी तरह 1997-98 में राष्ट्रीय स्तर पर दो नई युवा संसद योजनाएं आरंभ की गईं, जिनमें से एक जवाहर नवोदय विद्यालयों और दूसरी महाविद्यालयों और विश्वविद्यालयों के लिए थी। देश और समाज से जुड़े महत्वपूर्ण मुद्दों पर चर्चा की भावना और संवाद की प्रक्रिया देश के जनतंत्र को सशक्त करती है।
Portions of the country that are in the most
इसी के मद्देनजर सन 2019 में राष्ट्रीय युवा संसद महोत्सव की शुरुआत की गई।
This would lead to not only literate individuals, but educated individuals, and educated individuals of this nation would arise and develop a better and stronger culture, would arise and take care of the geography of their nation.
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 31 दिसंबर 2017 को मन की बात कार्यक्रम में भारत की आवाज़ बनकर उभर रहे युवाओं के विचार साझा किए थे। उन्होंने स्पष्ट रूप से युवाओं को देश के विभिन्न मुद्दों पर विचार रखने का मौका देने की बात कही थी।
अभी जब मैं आपसे बात कर रहा हूं तो मुझे एक विचार आया कि क्या हम भारत के हर जिले में एक मॉक पार्लियामेंट आयोजित कर सकते हैं, जहां ये 18 से 25 वर्ष के युवा मिल बैठ करके न्यू इंडिया पर मंथन करें, रास्ते खोजें, योजनाएं बनाएं। कैसे हम हमारे संकल्पों को 2022 से पहले सिद्ध करेंगे? कैसे हम एक ऐसे भारत का निर्माण कर सकते हैं जिसका सपना हमारे स्वतंत्रता सेनानियों ने देखा था?
महात्मा गांधी ने आजादी के आंदोलन को जन आंदोलन बना दिया था। मेरे नौजवान साथियों, समय की मांग है कि हम भी 21वीं सदी के भव्य दिव्य भारत के लिए एक जन आंदोलन खड़ा करें। विकास का जन आंदोलन, प्रगति का जन आंदोलन, सामर्थ्यवान शक्तिशाली भारत का जन आंदोलन। मैं चाहता हूं कि 15 अगस्त के आसपास दिल्ली में एक मॉक पार्लियामेंट का आयोजन हो, जहां प्रत्येक जिले से चुना गया एक युवा इस विषय पर चर्चा करें कि कैसे अगले 5 सालों में एक न्यू इंडिया का निर्माण किया जा सकता है।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 12 जनवरी सन 2018 को राष्ट्रीय युवा महोत्सव के उद्घाटन कार्यक्रम में भी जिला, राज्य और राष्ट्रीय स्तर पर युवा संसद आयोजित करने की इच्छा दोहराई। उनके विचार से प्रेरणा लेते हुए पहला राष्ट्रीय युवा संसद महोत्सव 12 जनवरी से 27 फरवरी सन 2019 तक आयोजित किया गया था, जिसका विषय नए भारत की आवाज बने, समाधान खोजें और नीति में योगदान दें रखा गया। इस कार्यक्रम में कुल 88,000 युवाओं ने हिस्सा लिया। दिल्ली में 26 फरवरी 2019 को राष्ट्रीय युवा संसद में 28 राज्यों के 56 राज्य स्तरीय पुरस्कार विजेताओं और प्रतियोगिता के अंतिम दौर में पहुंचने वाले 728 युवाओं ने हिस्सा लिया। 27 फरवरी सन 2019 को पुरस्कार समारोह को संबोधित करते हुए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने राष्ट्रीय युवा संसद के विचार को मूर्त रूप दिए जाने पर खुशी जताई थी।
साथियों, इन विचारों को लोकतंत्र, देश और समाज के विमर्श से जोड़ने की हमेशा मेरी कोशिश रही है। नेशनल Youth Parliament इसी कोशिश का एक हिस्सा है। मैंने एक बार मन की बात कार्यक्रम के में बात करते समय इसी एक प्रकार की भावना को मैंने प्रकट किया था और मुझे खुशी है कि इसको सफलता के साथ मूर्त रूप दिया गया है।
इसी भावना और उद्देश्य के साथ आगे बढ़ने के लिए कोरोना संकट के बीच दूसरे राष्ट्रीय युवा संसद महोत्सव वर्चुअल माध्यम से 23 दिसंबर 2020 को शुरू किया गया था, जिसमें जिला, राज्य और राष्ट्रीय स्तर पर देश भर में 23 लाख से ज्यादा युवाओं ने हिस्सा लिया। इसके बाद जिला स्तर पर युवा संसद का 24 से 29 दिसंबर सन 2020 तक वर्चुअल माध्यम से आयोजन किया गया। इसमें सभी राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों के 698 जिलों के 2,34,000 युवाओं ने 150 स्थानों पर हिस्सा लिया। फिर 1 से 5 जनवरी सन 2021 तक वर्चुअल माध्यम से राज्य स्तर पर युवा संसद का आयोजन किया गया, जिसमें हिस्सा लेने वाले जिला स्तर के प्रथम और द्वितीय विजेताओं की संख्या 1345 थी।
जिला और राज्य स्तर पर युवा संसद महोत्सव के दौरान प्रतिभागियों ने दिए गए विषयों पर अधिकतम 4 मिनट के लिए चर्चा की और 5 सदस्यों वाली ज्यूरी ने विजेताओं की घोषणा की।
Speaker, अपने जज्बे और सपनों के दम पे। Honorable Prime Minister, sir, honored guests and dignitaries, and my dear brothers and sisters, I am Abhinam, proudly representing the state of
राष्ट्रीय युवा संसद महोत्सव का final 11 जनवरी सन 2021 को संसद के ऐतिहासिक केंद्रीय कक्ष यानी सेंट्रल हॉल में हुआ। 29 राष्ट्रीय विजेताओं को राष्ट्रीय ज्यूरी के सामने अपने विचार प्रकट करने का मौका मिला। शीर्ष 3 विजेताओं ने 12 जनवरी सन 2021 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के सामने अपने विचार रखे।
महोदय, हाल के कुछ दिनों में वोकल फॉर लोकल के महामंत्र के साथ जब हमने दीपावली के दिए पास के रमुआ के चाक से खरीदे, जब हमने लोकल सप्लाई चेन पर भरोसा दिखाया, जब हमने किसी बाहरी ब्रांड के वस्त्रों की जगह खादी के न्यू फैशन स्टाइल गारमेंट्स को वरीयता दी, तभी बड़ी तीव्र गति से देश का रथ बढ़ चला विश्व की सबसे बड़ी आर्थिक महाशक्ति बनने की ओर।
राष्ट्रीय युवा संसद महोत्सव के गठन का उद्देश्य सन 2022 के न्यू इंडिया विजन के लिए युवाओं के विचार जानना और उन्हें इसमें शामिल करना है। राष्ट्रीय युवा संसद का मकसद 18 से 25 बरस के बीच के युवाओं के विचारों को सुनना है, जो मतदान करने का अधिकार रखते हैं और आने वाले बरसों में सार्वजनिक सेवाओं में शामिल होंगे। इस तरह के कार्यक्रम का मकसद युवाओं को जनता के मुद्दों से जुड़ने के लिए प्रोत्साहित करना, आम आदमी की बात समझना, अपनी राय बनाना और उसे स्पष्ट तरीके से व्यक्त करने में सक्षम बनाना है। युवा संसद के आयोजन से नीति निर्माताओं को युवाओं के विचार जानने का मौका मिलता है ताकि वो भविष्य में इनका इस्तेमाल कर सकें। Bureau report, Rajya Sabha TV.
कहना गलत नहीं होगा कि नेताओं की जरूरत हर एक क्षेत्र में होती है। कहीं पर उन्हें बिजनेस लीडर, टीम लीडर या ग्रुप लीडर कहते हैं। कुल मिलाकर कहें तो लीडर वो है जो खुद इतना समर्थ हो कि दूसरे को भी प्रेरित करे। जरूरी नहीं है कि कोई जन्मजात लीडर हो, लोग अपनी क्षमताओं को तराश कर अपना ऊंचा मुकाम हासिल करते हैं। लोकतंत्र को भी ऐसे युवाओं, ऐसे लीडर्स की हमेशा तलाश रहती है। लोकतंत्र एक ऐसा तंत्र है जहां पर सबको पनपने का समान मौका मिलता है और इसे मजबूत करने के लिए युवाओं की शक्ति की जरूरत होती है। युवा संसद इस शक्ति को सही दिशा देती है, मार्गदर्शन देती है। तो आज की इस खास पेशकश में इतना ही। दीजिए इजाजत, नमस्कार।